तो दोस्तों, अगर आपका भी jio payment Bank में एक अकाउंट है जिसके अंदर आपने कुछ पैसे भी डिपॉजिट कर दिए हैं, अब समस्या ये आ रही है कि jio payment Bank से आप अपने डिपॉजिट को किसी दूसरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं। जब भी आप पैसे को ट्रांसफ़र करने के लिए जाते हैं तो आपकी ट्रांजैक्शन फेल्ड हो रही है, तो ऐसे में आपका जो पैसा है वो jio payment Bank में फंसा हुआ है। तो अगर आपको भी यही समस्या आ रही है तो इसको कैसे फिक्स करना है, यानी कि आप अपने पैसे को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तीन से चार तरीके में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं Techno Nawalgarh चैनल। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसी बात पे चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है उसे आपको चेक करना है कि अपडेटेड है या फिर नहीं। तो इसके लिए आपको नोटिफिकेशन पैनल में सेटिंग का आइकन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट करके ऑप्शन मिलेगा। तो पहले आपको चेक कर लेना है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो लेटेस्ट वर्जन पे अपडेटेड है या फिर नहीं। अगर नहीं है तो पहले आपको उसे अपडेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों प्ले स्टोर पे जितनी भी एप्लीकेशंस हैं वो आपके मोबाइल फ़ोन के लेटेस्ट वर्जन अपडेटेड होने पर ही आती है। तो मेक श्योर अगर कोई अपडेट आया है तो पहले आपको उसे अपडेट कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों हमें आ जाना है बैक। बैक आने के बाद में आपके मोबाइल फ़ोन में आपको माई jio एप्लीकेशन देखने के लिए मिलेगी, जिसके ऊपर आपको क्लिक करके सबसे पहले तो आपको इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों इसी एप्लीकेशन को हमें दोबारा से इंस्टॉल करना होगा, जिसके लिए हमें अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे माई jio एप्लीकेशन को दोबारा से इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद में सिंपली हमें ओपन करना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पे हमें अपने मोबाइल नंबर, ओटीपी वगैरह डाल करके लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद में दोस्तों आपको ऊपर ऊपर बैंक का आइकन मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में जो भी परमिशन ये आपसे मांगता है सिंपली आपको अलाउ करते चले जाना है। इसके बाद में नीचे ही नीचे आपको लेट्स गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक छोटा सा वेरिफिकेशन होगा, जिससे कि आपके मोबाइल नंबर से एक एसएमएस सेंड किया जाएगा वेरिफिकेशन के लिए, और बस आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। इसके बाद में आपको अपने एमपिन को एंटर कर देना है। एमपिन को एंटर करते ही हम jio payment Bank में लॉगिन हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको मेरा बैलेंस दिखाई दे रहा होगा। और अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बैलेंस को ट्रांसफ़र करके भी दिखाने वाला हूँ। तो देखिए नीचे यहाँ पे हमें पे का ऑप्शन मिलता है, जिसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है टू बैंक अकाउंट का, जिसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एज ए बेनिफिशरी मैंने ऑलरेडी ऐड करके रखा हुआ है, तो चलिए मैं आपको पेमेंट करके दिखा देता हूँ। तो बेनिफिशरी को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में मुझे अमाउंट को एंटर करना है और नीचे send Money का ऑप्शन है, जिसके ऊपर मैंने क्लिक कर दिया है।
इसके बाद में मेरी जो पेमेंट होगी जो कि होगी jio payment Bank से, तो चलिए फिर मैं इसे कंफर्म कर देता हूँ। इसके बाद में मैं अपने एम पिन को एंटर कर देता हूँ। एम पिन को एंटर करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे जो हमारी पेमेंट है वो सक्सेसफुली डन हो चुकी है। लाइव यहाँ पे मैंने आपको प्रूफ दिखाया भी है कि ये जो पैसे हैं वो मैंने अपने jio payment Bank से ट्रांसफ़र किए हैं। इसके बाद में एक और भी तरीका है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। तो फिर से हम आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद में दोस्तों नीचे हमें देखिए पे के बगल में ही क्यूआर कोड का ऑप्शन मिलता है स्कैनर का। तो सिंपली मैं स्कैनर के ऊपर क्लिक करता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे मुझे अपने कैमरे की परमिशन है वो अलाउ करना होगा। तो चलिए परमिशन को मैं अलाउ करता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे हमें बगल में ही गैलरी का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर मैंने क्लिक किया है और इसके बाद में गैलरी की एक्सेस लेने के लिए भी मैंने परमिशन को अलाउ कर दिया है। और ये है मेरा पेटीएम बिजनेस का Q R merchant Q R code. इसके बाद में यहाँ पे मैं अपनी अमाउंट को एंटर करता हूँ और प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे भी मुझे अपने एम पिन को एंटर करना होगा। एम पिन को एंटर करने के बाद में प्रोसेसिंग पेमेंट स्टार्ट हो चुकी है और सक्सेसफुली एक रुपये की जो पेमेंट है
Received Paytm payment of 1 rupees.
Payment है वो सक्सेसफुली डन हो चुकी है और यहाँ पे आपको वॉइस भी सुनने के लिए मिल गया होगा। और अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको तीसरा तरीका जो कि है यूपीआई के द्वारा पैसे को ट्रांसफ़र करना, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए send Money का ऑप्शन है जिसके ऊपर मैंने क्लिक किया है और यहाँ पे मैंने अपनी यूपीआई आईडी को एंटर कर दिया है जो कि ऑलरेडी एडेड थी। अब इसके बाद में यहाँ पे मैं पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और फिर से मैं अमाउंट को एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने फिर से एक रुपये को ऐड कर दिया है। प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया है। इसके बाद में मैं अपने एम पिन को एंटर कर देता हूँ। एम पिन को एंटर करते ही यहाँ पे पेमेंट की जो प्रोसेसिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है और सक्सेसफुली
Received Paytm payment of 1 rupees.
हमारी जो पेमेंट है फिर से वो सक्सेसफुली डन हो चुकी है। तो तीन तरीके तो मैंने आपको बता दिए हैं। अब फिर भी दोस्तों इसके बाद में आपके जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र नहीं होते हैं, तो लास्ट में एक चौथा जो तरीका है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। चौथे तरीके के लिए दोस्तों आपको कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन लाइक जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, अमेज़ोन पे या फिर पेटीएम एप्लीकेशन का यूज़ करना होगा। तो यहाँ पे मैंने पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन किया है और इसके बाद में मैंने डायरेक्ट इस पेज पे आपको लेकर के आ गया हूँ, क्योंकि वहाँ से जब हम पेज पे विजिट करेंगे तो यहाँ पे आपको ब्लैक स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी, तो उसे अवॉइड करने के लिए डायरेक्ट मैंने आपको इस पेज पे लेकर के आ गया हूँ। इसके बाद में यहाँ पे हमें ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे मैं jio payment Bank को ऐड कर लेता हूँ। और अब जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने jio payment Bank को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद में मैं इसे डिफ़ॉल्ट बैंक सेलेक्ट करने वाला हूँ, तो जिसके लिए jio payment Bank के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे लिखा हुआ है सेट एज डिफ़ॉल्ट बैंक, तो ये ऑप्शन है, पहले हमें इसे सेलेक्ट कर देना है और यस कर देना है। अब जो भी मेरे पेमेंट होगी वो होगी jio payment Bank से। तो चलिए यहाँ से भी मैं आपको पैसे ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ। और अब दोस्तों इसके बाद मैं यहाँ पे मैं आपको पेमेंट करके भी दिखा देता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पे मैं स्कैनर का यूज़ करने वाला हूँ जिसके ऊपर मैंने क्लिक किया है। इसके बाद में गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके मेरा जो मर्चेंट क्यूआर कोड है इसे मैंने स्कैन कर लिया है। स्कैन करने के बाद में सिंपल सा है अमाउंट को एंटर कर देता हूँ और पे सिक्योरली के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में मेरी jio payment bank selected थी और अब मैं यहाँ पे एम पिन एंटर कर देता हूँ। एम पिन को एंटर करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं
Received Paytm payment of 1 rupees.
हमारी जो पेमेंट है वो फिर से सक्सेसफुली डन हो चुकी है। तो ये है दोस्तों कुछ तीन से चार तरीके जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है, जिससे कि आप अपने jio payment Bank से पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं। अगर किसी के दूसरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। चार तरीके मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है, सो I hope एक ना एक तरीका आपका काम कर जाए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो पर ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को तो ज़रूर से ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आएंगी तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और मैं मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में।